जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 अक्टूबर और 28 अक्टूबर के कन्या राशि फल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए 27 और 28 अक्टूबर का दिन कैसा रहने वाला है? ये दो दिन बड़े ही खास दिन हैं, माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के दिन हैं। दीपावली का पर्व दीपों का पर्व है, खुशियों का पर्व है और रोशनी का पर्व ये माने जाते हैं। इन दो दिनों में आपके लिए क्या अच्छा होगा, क्या लाभ होगा, क्या आप ऐसा उपाय कर सकते हैं जो माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर पूरे वर्ष भर बरसती रहे। इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे विस्तार से, करियर के बारे में, व्यापार के बारे में, प्रेम संबंध के बारे में, सभी के बारे में जानेंगे विस्तार से। तो आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन से शुभ योग बन रहे हैं, चंद्रमा की स्थिति कैसी होगी, नक्षत्र कौन सा होगा और तिथि कौन सी होगी। तो 27 अक्टूबर की यदि बात करें तो 27 अक्टूबर कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है जो कि दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगी। उसके बाद अमावस्या तिथि शुरू होगी। इस दिन चित्रा नक्षत्र रहेगा और शाम को स्वाति नक्षत्र लगेगा। इस दिन विष्कम्भ नाम का योग होगा और दस बजकर बारह मिनट के बाद प्रीति नाम का योग लगेगा। ये रविवार का दिन है और रविवार के दिन दीपावली का पर्व आने से बेहद ही शुभ ये है। इस दिन सूर्य की स्थिति भी आपके लिए शुभ स्थितियां बनाएगी। चंद्र की बात करें तो चंद्रमा चार साढ़े चार बजे तुला राशि में प्रवेश करेंगे, कन्या राशि से निकलेंगे और तुला राशि में प्रवेश करेंगे। आप जानते हैं 28 अक्टूबर के पंचांग के बारे में, तो 28 अक्टूबर कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है जो कि सुबह तक रहेगी और उसके बाद प्रतिपदा तिथि लग जाएगी। स्वाति नक्षत्र इस दिन रहेगा और प्रीति नाम का योग भी इस दिन बन रहा है। सोमवार का दिन है और चंद्रमा तुला राशि में ही रहने वाले हैं। तो ये दो दिन कुंभ ग्रह नक्षत्रों के आधार पर कैसा समय आपके लिए लेकर आएंगे, चलिए जानते हैं। दोस्तों, जब ग्रह नक्षत्र होते हैं उनका प्रभाव हमारे ऊपर बहुत अधिक होता है, लेकिन ये जो दिन है ये सिद्ध दिन है। जो दीपावली का दिन होता है उसे हम सिद्ध दिन के नाम से जानते हैं। और दीपावली के दिन यदि आप उपाय करते हैं तो आप अपने ग्रह नक्षत्रों के प्रभाव को भी बदल सकते हैं, क्योंकि इन दिनों में जो भी उपाय किए जाएं उनके जो फल होते हैं वो बहुत ही जल्दी मिलने वाले होते हैं। तो ये दो दिन उपाय के लिए बहुत अच्छे हैं। खासतौर से दीपावली का दिन माँ लक्ष्मी का पर्व है, माँ लक्ष्मी को मनाने का पर्व है और माता लक्ष्मी इस दिन ज़रूर कृपा करती हैं। जो भी माँ लक्ष्मी को खुश कर लेता है उनकी पूजा अर्चना पूरे मन से करता है।
तो इस वीडियो में हम इस दिन के लिए उपाय के बारे में भी जानेंगे कि क्या उपाय इस दिन आपको करना चाहिए। सबसे पहले जान लेते हैं कि कैसा ये दिन रहेगा आपके लिए। तो दोस्तों, यदि हम 27 अक्टूबर की बात करें तो 27 अक्टूबर शाम तक चंद्रमा जो है आपके लगन में बैठे हुए हैं और मंगल वहां विराजमान हैं। चंद्र और मंगल दोनों मिलकर लक्ष्मी योग का निर्माण कर रहे हैं। दीपावली का दिन लक्ष्मी पूजा के लिए विशेष माना जाता है और इसी दिन यदि आपकी लक्ष्मी योग आपके लगन में बनता है तो आप सोचिए कि कितना शुभ सौभाग्यशाली ये योग आपके लिए रहने वाला है। इस समय आप सोच नहीं पाएंगे कि कौन सा कार्य आपके लिए ठीक है, क्योंकि सभी कार्य आपके लिए इस समय उपलब्धियों वाले रहेंगे। ये दिन आपके लिए लक्ष्मी कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही शुभ दिन रहेगा। इस दिन आप अपने सभी कार्यों को भली भांति कर पाएंगे। सोचने समझने की शक्ति बहुत अच्छी होगी, बेहद ऊर्जावान खुद को महसूस करेंगे। इस दिन किए गए सभी कार्य आपके सफलता देने वाले होंगे। इस दिन आपकी वाणी में मधुरता रहेगी और आप अपनी वाणी से सभी को अपनी तरफ आकर्षित भी कर पाएंगे। ये दिन आपके लिए बहुत ही बेहतरीन दिन हम कह सकते हैं। आपके दिमाग में नए नए ख्याल आएंगे। आप इस दिन को बड़ा ही जोश के साथ करने वाले हैं, जोश के साथ इस दिन को बिताने वाले हैं। वैसे भी दीपावली का पर्व है, दीपावली का पर्व खुशियों का पर्व है जो आपके लिए ढेरों खुशियां लेकर आएगा और ये पर्व आपके लिए लक्ष्मी की कृपा दिलाने वाला साबित होगा। तो ये दिन आपके लिए लक्ष्मी योग बनने से बहुत ही सफलता प्राप्त करने वाला दिन होगा। मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको मिलेगा। आपकी जो स्थिति है आर्थिक रूप से बेहद मजबूत बनेगी। आप पूरे साहस के साथ, भरपूर हौसले के साथ अपने सभी कार्यों को आप पूरा कर पाएंगे। आप अपने सभी कार्यों को पूरे उत्साह के साथ करेंगे। एक जोश आपके अंदर देखने को मिलेगा। आपकी वाणी में इतनी मधुरता होगी कि लोग आपसे इस समय आकर्षित हो सकते हैं। तो ये दिन आपके लिए बहुत ही बेहतरीन दिन साबित हो सकता है। यानी इस दिन कई सारे फायदे आपको हो सकते हैं। धार्मिक क्रियाकलापों में आपकी रुचि बढ़ेगी और धर्म कर्म में यदि आप रुचि लेते हैं तो ये आपके लिए और भी अधिक फायदे का दिन हो सकता है। इस दिन आपके लिए कई प्रपोजल भी आ सकते हैं। अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो स्थितियां बेहद शुभ बनेंगी। आज के दिन किया गया इन्वेस्टमेंट आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति करा कर जाएगा। बहुत ही आ, सफलता देने वाले योग आपके लिए बन रहे हैं। लक्ष्मी योग वैसे भी सफलता देने वाला योग ही माना जाता है। इस दिन आप एक कार्य ज़रूर करें। आप इस दिन अपने घर के मेन गेट पर एक दीपक ज़रूर जलाएं और उस दीपक को आप कोशिश करें कि वो पूरी रात्रि जलता रहे। अगर पूरी रात्रि भी ना जले तो 12 बजे तक तो वो ज़रूर जलता रहे। इसके अलावा जब आप लक्ष्मी पूजा करते हैं तो आप लक्ष्मी पूजन के समय वहाँ नौ बत्ती वाला दिया या फिर चार बत्ती वाला दिया, यानी चार मुखी दिया या नौ मुखी दिया आप एक प्रज्वलित करें।
और जो दिया आप माँ लक्ष्मी के सामने जलाएंगे उसे आप पूरी रात जला कर रखें। उसमें आप बीच में उसमें तेल, घी जो भी आप जलाना चाहते हैं उस वो डालते रहें और पूरी रात वो जलना चाहिए। ऐसा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि माँ लक्ष्मी इस रात्रि में विचरण करती हैं और अगर आपके घर में सकारात्मकता है, आपके घर में माँ लक्ष्मी का दीपक है, तो माँ लक्ष्मी आपके घर ज़रूर प्रवेश करेंगी और आप पर धन की वर्षा करेंगी। पूरी वर्ष भर आप पर धन की कमी नहीं होने देंगी। इसके अलावा एक कार्य और करें आप दीपावली के दिन, अपने घर के प्रत्येक कोने में, प्रत्येक कमरे के कोने में आप एक दीपक ज़रूर जलाएं। इससे क्या होगा, आपके घर में जितनी भी नकारात्मकता है वो सभी बाहर होगी, उसका नाश होगा और सकारात्मक वातावरण बना रहेगा। क्योंकि इस दिन देवताओं का वास पृथ्वी पर होता है और माँ लक्ष्मी विचरण करती हैं, तो आपके घर माँ लक्ष्मी निश्चित तौर पर आएंगी और माँ लक्ष्मी की कृपा से आप धन धान्य से परिपूर्ण होंगे। दोस्तों 28 अक्टूबर की बात करें तो 28 अक्टूबर सुबह तक अमावस्या तिथि है, तो बहुत ही पावन ये समय रहेगा और इस दिन तक आपके पास महालक्ष्मी योग आपके लिए बना रहेगा। उसके बाद गोवर्धन का ये दिन है और ये दिन भी चंद्रमा की जो स्थिति है वो आपके दूसरे भाव में जाएगी। चंद्रमा की स्थिति आपके धन भाव में होगी और धन भाव में चंद्रमा आपके लिए यहाँ अच्छे रिजल्ट्स देने वाले होंगे। धन भाव में बैठकर चंद्रमा आपके धन में वृद्धि करने का योग बना रहे हैं। आपने जो इन्वेस्टमेंट किया है वहाँ से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिलती है। परिवार वालों का साथ इस समय आपके लिए बहुत मायने रखता है और परिवार वाले आपके साथ रहेंगे, आपका सपोर्ट करेंगे, आपके हर बात में साथ देंगे। संतान की तरफ से भी आपको इस समय खुशी मिलेगी। आप अपनी संतान के साथ अच्छे से अच्छा समय इस समय बिता पाएंगे। मित्रों का आना जाना होगा, मित्रों के साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड आप कर पाएंगे। पार्टी वगैरह में जाने का मौका भी इस समय आपको मिल सकता है। कहीं से एक ऐसा इनविटेशन आ सकता है कि आप इनविटेशन को सुनकर खुश हो जाएं। तो अतिथियों का आना जाना लगा रहेगा। त्यौहार का दिन है तो अतिथि तो आएंगे ही और इस समय आपके लिए खुशियों भरा माहौल बना रहेगा। इस समय आप एक कार्य ज़रूर करें, आप अपने पिता को कोई गिफ्ट आप ज़रूर दें, क्योंकि ये समय अगर आप अपने पिता को कुछ गिफ्ट देते हैं तो आपके लिए जो सूर्य की स्थिति है वो बेहद मजबूत होगी, क्योंकि सूर्य अभी नीच राशि में चल रहे हैं और सूर्य जो होते हैं वो पिता के कारक ग्रह होते हैं। तो ऐसे में अपने पिता को गिफ्ट देना, उनकी हर बात मानना आपके लिए बहुत अधिक फ़ायदे का सौदा हो सकती है। तो अपने पिता की आप हर बात को मानें और उनके लिए गिफ्ट आप ज़रूर दें। दिवाली पर आप उनको गिफ्ट अगर देते हैं, आप कुछ भी गिफ्ट दे सकते हैं। अपने आप सोचकर आप कोई ऐसा गिफ्ट दें जिससे पिता खुश हो जाएं। ज़रूरी नहीं कि आप बहुत ही महंगा गिफ्ट दें, आप छोटा गिफ्ट भी दे सकते हैं।
अपनी बजट के हिसाब से। तो ये आपके सूर्य को मजबूत करेगा और जब पिता खुश होंगे तो सूर्य खुद ही मजबूत होगा। तो सूर्य की कृपा भी आपके ऊपर इस दिन बरसने वाली है। तो ये दो दिन आप बेहद खुशी के साथ मनाएं। लक्ष्मी पूजा का दिन है, लक्ष्मी पूजा करें और अपने घर में सुख समृद्धि की कामना आप करते रहें। दोस्तों, गोवर्धन का जो दिन होता है वो गोवर्धन परिक्रमा का होता है, गोवर्धन की पूजा अर्चना करने का होता है। तो इस दिन को भी आप गोवर्धन बनाएं और गोवर्धन की परिक्रमा आप ज़रूर करें, पूजा अर्चना करें, भगवान कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त करें, जिससे आपके लिए ये जो दीपावली है ये मंगलमय बनी रहे और अगली दीपावली तक आपके लिए कोई भी धन की कमी ना हो, किसी भी चीज़ की कोई कमी आपके लिए ना हो। तो दोस्तों, ये हमने बात की 27 अक्टूबर और 28 अक्टूबर के कन्या राशि फल के बारे में। अगली वीडियो में हम अगले दो दिन के राशिफल के साथ मिलेंगे और साथ ही दीपावली लक्ष्मी कथा आप ज़रूर सुने। नेक्स्ट वीडियो में हम दीपावली की कथा बताने वाले हैं, तो आप लक्ष्मी माँ की ये कथा ज़रूर सुने, क्योंकि इस कथा को सुनने से माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर निश्चित तौर पर होने वाली है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।